नमस्कार, न्यूज फ्लैश में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज की ताजा खबरों की ओर। दौसा शहर में पानी की समस्या को लेकर मंगलवार को सर्व समाज के लोगों ने कलेक्टर को ज्ञापन दिया। उन्होंने टैंकरों द्वारा दोषपूर्ण जल वितरण व्यवस्था के मामले में कार्रवाई की मांग की। लोगों का कहना था कि इस समय गर्मी की प्रचंडता के कारण एक ओर जहां नलों से पानी की आपूर्ति में सात से दस दिन का समय लग रहा है, वहीं दूसरी ओर टैंकरों द्वारा आपूर्ति में दोषपूर्ण और पक्षपाती व्यवस्था के कारण तथा सही और वास्तविक निगरानी व्यवस्था नहीं हो रही। आपसी मिलीभगत और मनमानी के चलते लोग भयंकर पेयजल समस्या से जूझ रहे हैं। निजी टैंकरों द्वारा सप्लाई की कीमत निर्धारित करवाई जाए ताकि मनमानी वसूली से राहत मिल सके। सरकारी टैंकरों से जलापूर्ति के संदर्भ में प्रत्येक कॉलोनी में पाँच लोगों की सत्यापन कमेटी बनाकर एक व्हाट्सएप ग्रुप का संचालन आपके नियंत्रण में सुनिश्चित किया जाए, जिसमें प्रतिदिन प्रत्येक टैंकर द्वारा जलापूर्ति और जल वितरण व्यवस्था का वीडियो एवं फोटो चित्र कॉलोनी के नाम सहित शेयर किया जाए। इस ग्रुप में संबंधित जेईएन और पार्षद को भी सम्मिलित किया जाए। साथ ही ग्रुप में प्राप्त शिकायतों और समस्याओं के निराकरण को जलदाय विभाग द्वारा अधिकार प्राप्त कमेटी का गठन किया जाए। जिन टैंकरों और संबंधित व्यक्तियों द्वारा जल आपूर्ति में भेदभाव और मनमानी की शिकायत सत्यापित हो, उनका लाइसेंस निरस्त होकर जुर्माना तय किया जाए। संबंधित जलापूर्ति की सूचना पूर्व में ही ग्रुप में योजनाबद्ध तरीके से प्रेषित कर दी जाए ताकि लोगों को पेयजल आपूर्ति की सूचना प्राप्त होने पर वे इसका अधिकाधिक लाभ ले सकें। टैंकरों द्वारा किसी भी रूप में जलापूर्ति किसी भी व्यक्ति के टंकी अथवा टैंक में नहीं की जाए। ऐसा करने पर और प्राप्त फोटो के आधार पर संबंधित अधिकारी एवं टैंकर के खिलाफ कार्रवाई सुनिश्चित की जाए। ज्ञापन देने वालों में राजा राम, रामनारायण, कैलाश पटवारी, मनोज राघव, लोकेश शर्मा, मनीष लाटा, सागर लाटा, आकाश शर्मा, जितेंद्र शर्मा, रामवती देवी, शीला मिश्रा, ज्योति शर्मा आदि मौजूद रहे।